दोस्तों ये मारूती सुजुके का सुफ़ डिजार गारी है इसमें प्रॉब्लम ही आते कि जब भी अपने गारी का ब्लोड फैन को तीन नंबर और चार नंबर पर चलाते थे तो फैन से काफी जदो नॉज आता था बहुत ज़्यादा इरिटेटिंग होता था नॉज तो हमने इस ब्लॉड फैन को खुला तो अब देख सकते दोस्तों हमारे इस ब्लोड फैन के इंदर कितना ज़्यादा पत्ता चले इंदर तो भी हमारा ब्लोट फैन से इतना ज्यादा आवाज होता है दोस्तों ब्लोट दोस्तों हमारी गाड़ी के विंटिलेशन सिस्टम में दो मोड होता है एक अगर आप जो नौन इसी चलाते हैं तो बाहर काव आपको इंटर करने के लिए आपका हमारा जो पैसेंजर साइड का जो वाइपर होता है उसके नीचे लोहा का अंदर एक कट दिया जाता है उसी कट से दोस्तों हमारा बाहर का जो अगर आप नौन इसी चलाते हैं तो बाहर काव आपका गाड़ी का अंदर इंटर करता है उसी कट से हमारा गाड़ी का ब्लोर फैन के अंदर ये पत्ता, लक्रिय, कॉंकर वगर इंटर कर जाता है जिससे हमारा ब्लोर फैन से आवाज निकलाता है दूसरा यह है कि अगर आपका फैन मोटर खराब हो जाता है उस कंडिशन में भी आपका फैन से आवाज निकलाता है अब बत हम blur fan को zero investment में कैसे अच्छे से अच्छे तरीके से clean कर सकते हैं इस बार में हम बात करेंगे दोस्तो हमें blur fan को clean करने के लिए किसी भी पेर का एक छोड़ा सा साख चाहिए होगा इसलिए मैंने पेर का एक पतला सा साख लिया और इस पतले से साख का एक मुको मैंने बरस का तरह थूर के बना लिया अब हम इसी लगडी के साख से पूरे blur fan को clean करेंगे blur fan के हर एक फिन को अच्छे से हमें clean करना है इससे हमारा blur fan में जो भी मिट्टी वगरा चिपका हुआ वो सारा का सारा मिट्टी और डस्ट वगरा clean हो जाता है तो अब देख सकते हैं ये लगडी का बरस blur fan को कितना बहतर तरीका से clean कर दा है तो देख सकते हैं दोस्तों हमारा blur fan बिलकुल clean हो गया इसके बाद हम इस blur fan को गारी के अंदर fit करेंगे और गारी के अंदर कैसे fit करेंगे इसके लिए मैं आपको आगे दिखाता हूँ कि कि किस तरह से fit करना तो सबसे पहले हम इस blur fan का group को मिलाएंगे blur fan का यह हमारा उस वाले हिस्से से मिलेगा उसके बाद ही हमारा blur fan fit होगा तो मैंने इस blur fan को बैठा दिया और उसके एक screw को लगा दिया और भागी दो screw मैं आपको आगे लगा के दिखाता हूँ कि किस तरह से लाएंगे सबसे वेले हम को screw को फसा देना है उसके बाद हमें इस screw को screwdriver के help से अच्छे से टाइट देना है तो मैं इस screw को फसा देता हूँ उसके बाद हम screwdriver के help से इस screw को टाइट करेंगे दोस्तों अगर आपका ये blood fan काम नहीं करता है तो उसको आप कैसे ठीक कर सकते हैं इस screw को उपर मैं पहले ही वीडियो मुना चबाओ आप मेरे चैनल को विजिट करके उस वीडियो को देख सकते हैं उस वीडियो में मैंने दिखाया था है कि blood fan किस किसी रिजन को उसे काम नहीं करता है और उसमें मैंने एक trick भी बताया था कि अगर आप emergency में फज आते हैं उस condition में आपका blood fan नहीं चलता है तो आप उस trick के इसनमाल करके कैसे आप अपने blood fan को temporary ठीक कर सकते हैं वो trick यह था है कि अगर आपका blood fan नहीं चलता है तो आपका blood fan का motor को बीच वाले जो portion दोस्तों वो हमारे blood fan का motor है उसमें आपको हाथ से या किसी भी चीज से आपको ठोकना है अगर आपका fan motor में problem होगा तो आपका ये fan काम करने लगेगा तो ये हमारा blood fan फीट होगी है उसके बाद हम blood fan के इस jack को लगा देते हैं तो ये थी दोस्तों पूरी वीडियो दोस्तों वीडियो का आपको informative लगाओ तो वीडियो का लाइक किजिएगा और चैनल को सब्स्राइब कर लिजएगा ऐसे informative वीडियो को पाने के लिए धन्यवाद